Hello friends, मैं Guru Bhai हिंदी रैपर। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं 115 BPM के ऊपर कैसे हम अपना हिप हॉप ट्रैक बना सकते हैं। ये ट्रैक मैंने किसी कस्टमर के लिए बनाया था जो कि एक शहर के ऊपर था, जैसे बूंदी मेरा जिला, उसके ऊपर एक ट्रैक था ये। तो ये ट्रैक राजस्थान से आर्टिस्ट आए हुए थे, उनका था। तो अब मैंने इसके अंदर जो पूरा ट्रैक बना बनू के दे दिया, तो मैंने सोचा चलो आपको अब दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कैसे कैसे मैंने ये यूज़ किया हुआ है। तो इसके अंदर एक बीट थी जो कि उन्होंने नेट के ऊपर यूज़ की थी, वो बीट के ऊपर थोड़ा उन्होंने प्रैक्टिस कर ली थी, तो मैंने उसी BPM के ऊपर ही अपना ट्रैक बनाया। यानी कि वो जो नेट पे बीट थी वो थी 115 BPM पे, तो मैंने भी 115 BPM के ऊपर ही सारा काम किया। तो हमने काम कैसे किया, तो पहले हमने इस बीट के ऊपर गवा लिया पहले तो, ठीक है जी। तो जैसे हम दिखाते हैं, ये है, ठीक है, इस BPM के ऊपर मैंने गवा लिया। ये ट्रैक नेट का है तो इसलिए कॉपीराइट आ सकता है, इसलिए मैंने इसको यूज़ नहीं किया, इसीलिए आर्टिस्ट ने भी यूज़ नहीं किया, क्योंकि सबको पता है कॉपीराइट आ जाएगा तो फ्यूचर के अंदर थोड़ी दिक्कत रहेगी। तो ये चीज़ हमें पता लगी। उसके बाद हमने क्या किया, इसको ट्रैक लगा के हमने रिकॉर्डिंग कर ली, सिर्फ रिकॉर्डिंग। उसके बाद हमने इस म्यूज़िक को सारा बंद कर दिया जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो। उसके बाद हमने नया पैटर्न बनाया, नया पैटर्न बनाकर हमने सारा का सारा म्यूज़िक किया। और ये जो रिकॉर्डिंग थी, रिकॉर्डिंग अभी इसके अंदर हटा रखी है, जो कि प्रोजेक्ट मुझे खोलना पड़ेगा, मैं आपको गाना सुना दूंगा डायरेक्ट। तो उसके अंदर जो था ट्रैक के अंदर वोकल्स, वो हमने सारी रिकॉर्ड कर ली और हमने म्यूज़िक फिर बनाया। यानी कि सेकंड टाइम कोई रिकॉर्डिंग नहीं हुई है इसके अंदर, सब सिर्फ वन टाइम रिकॉर्ड हुआ है और वन टाइम रिकॉर्ड के अंदर सारा म्यूज़िक और मास्टरिंग सब कुछ कर दिया है। तो चलिए हम सुनते हैं गाने के अंदर क्या क्या चीज़ें हमने इस्तेमाल करी हैं। तो ये कैसे कुछ पैटर्न्स मैंने बनाए थे जैसे टेस्ट करने के लिए, जैसे मैंने पहले भी पिछली वीडियोज़ में बताया, जैसे ये। इसके बाद और क्या बनाए थे वो देखते हैं। उसके बाद हमने ये यूज़ किया 808। ये देखो, ये थोड़ा आपके लिए नया रहेगा क्योंकि ये मैं भी ज़्यादा इस तरह करता नहीं हूँ, पर मैंने करा है। थोड़ा साउंड अच्छा लग रहा था। देखो यहाँ पे किस तरह से किया हुआ है। ये जो साउंड है ना, क्या होता है, एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर ऐसे लगाकर सारे हिप हॉप ट्रैक्स के अंदर यूज़ होता है बेस। पर इसके अंदर हमने देखो एक लेयर, 2, 3, 4 लेयर यूज़ किया है, देख रहे हो आप। तो और ये थोड़ा सा बीट से बाहर भी है, देखिए यहाँ पे सब। ये क्या चीज़ है, बनाते हुए ना रैंडम हो गया था, यानी कि एक समझ लो गलती से हो गया था। तो गलती से होने के कारण क्या हुआ कि ये फिर अच्छा लगने लगा। तो जब अच्छा लगने लगा तो हमने ऐसा ही छोड़ दिया। वो इसलिए छोड़ दिया, मैं इसका एक कारण भी बताता हूँ। देखो, ये क्यों थोड़ा सा भी छोड़ रखा है, इसका एक कारण है। देखो अगर आप इसको नहीं छोड़ोगे ना तो आपकी किक है जो और जो बेस है वो दोनों क्लैश करेगा। इससे बढ़िया है कि थोड़ा सा ना स्टार्टिंग में ही हल्का सा छोड़ दो ताकि किक और बेस आपस में क्लैश ना करे और ये साइड चेन की तरह काम करना शुरू कर दें। इसी कारण से थोड़ा सा स्टार्टिंग में इसको छोड़ दिया है ताकि किक इसके साथ ना आए। तो इस तरह से आप भी कर सकते हो अगर आपसे साइड चेन नहीं हो पा रहा ढंग से, तो ये भी अच्छा रिजल्ट दे देता है। अगला ये है, इसमें कई पैटर्न भी चलते हैं, जैसे यह ट्रन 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 ट्रन, तो वो भी चलता है। इसके अंदर स्ट्रेट रखा हुआ है इसके अंदर। या तो एक वो भी चलता है, एक आउट ऑफ बीट, यानी कि जैसे ये बना हुआ है ना तो ये थोड़ा सा लेट चलेगा। जैसे ये यहाँ पे कर देंगे हम, देखिए BPM, यानी कि लेट आउट ऑफ चलता है। तो इसके अंदर हमने लेट नहीं किया, बिल्कुल स्ट्रेट रखा क्योंकि हिप हॉप बीट है। अगर कोई गाना होता ना तो उसमें थोड़ा लेट भी कर देते, चल जाता। अब अगला, अगर आपने हेडफोन लगाया तो आपको पता लगा होगा ये लेफ्ट राइट करे हुए हैं नीचे के। देखो यहाँ पे जाएंगे पैनिंग पे और पैनिंग पे करके देख सकते हो आप, यहाँ लेफ्ट राइट यहाँ से हमने नीचे किया हुआ है। इस तरह के कॉर्ड ना ज़्यादातर गैंगस्टर टाइप के जो साउंड होते हैं, थोड़ा एटीट्यूड वाले, उनके अंदर ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है, तो आपने भी उसमें यूज़ करना है। दूसरा करोगे तो क्या होगा, उसमें भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसमें क्या करना आपने, इसके बीच में जो एक गैप है ना उसे हटा देना। जैसे एक लेयर है ना यहाँ पर, जैसे ये इसको एक बंद कर देना, इसके बाद एक ये बंद कर देना, ये इस तरह से इसको बंद कर देना, तो ये थोड़ा ना दूर दूर हो जाएगा, तो थोड़ा अलग हो जाएगा फील। और इसके BPM भी काफ़ी स्लो करना पड़ेगा तो जाके मैच होगा। अभी तो सेम BPM है इसलिए सेम साउंड ही लगेगा ये, तो इसलिए थोड़ा फ़र्क आपको दिखाना मुश्किल है, पर इस तरह आप कर सकते हो। और अगले पे चलते हैं। ये एक एम्बियंट साउंड क्रिएट करी हुई है।
ये कई गानों के अंदर होती है, लगभग हर गाने के अंदर होती है, पर हमें ढंग से सुनाई नहीं देती क्योंकि एम्बियंस में होती है, मिक्स हो जाती है। तो ये जस्ट मिक्सिंग करने के लिए, एक फील देने के लिए होता है। ज़्यादातर ट्रैक जो बॉलीवुड के होते हैं ना, उनके अंदर सबसे ज़्यादा इस टाइप की चीज़ यूज़ की जाती है, क्योंकि उसके अंदर सारा खेल ड्रम्स का होता है। जो कॉर्ड्स होते हैं ना, वो ज़्यादातर वहाँ लगाते हैं जहाँ जैसे कोई पीस का साउंड आता है तब जाके आपको सुनाई देता है, क्योंकि वो गाने ज़्यादातर टीवी के ऊपर आते हैं। तो टीवी के अंदर ना तो गूंजने वाली जो साउंड होती है, जो पीछे बैक में चलती रहे, वही ज़्यादा सुनाई देती है। और जो कॉर्ड्स वाला होता है, टन टन टुन टुन टन टन, इस तरह जल्दी सुनाई दे नहीं पाता इतना डिटेल में। तो हमारे बॉलीवुड के अंदर ज़्यादातर इस तरह के साउंड्स ना बैक में और खासकर ड्रम्स चलते हैं, यानी कि ड्रम्स, ढोल, नगाड़े, ये सारी चीज़ें बजती है, तो आपको पूरा टीवी में अच्छी तरह सुनाई देता है। इसके बाद यहाँ आ जाते हैं क्लैप्स पे, बस ख़त्म। अच्छा, ये भी है एक, इस तरह के साउंड भी आप यूज़ कर सकते हो। एक बार सुनने में तो ऐसे लगेगा कि यार ख़राब सी साउंड है, पर मैंने पहले पिछली वीडियोस के अंदर भी बताया, अगर आपके कोड्स अच्छे लग रहे हैं ना, कोड्स में साउंड आ रहा है, तो साउंड आप कोई भी सिलेक्ट करो यार, और आपका मैच होना शुरू हो जाएगा। इस तरह के कोड्स बनाने के लिए ना आपको कुछ ट्रैक सुनने पड़ेंगे मार्केट के अंदर, जो instrumentals बनते हैं पहले के, अभी भी कई जगह बनते हैं हिप हॉप में, पर अभी क्या क्या हो गया आजकल ज़्यादातर ना ट्रैप, हिप हॉप, ड्रिल के अंदर गूंजने वाली साउंड ज़्यादा करती है, तो वो भी कर सकते हो। <clears throat> पर मेरा ऐसा मानना है कि इस तरह की चीज़ें भी ना काफ़ी लंबे टाइम तक चलती है। <clears throat> Sorry, तो हो गया ये फिनिश। चलो अब बीट को सुन लेते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना। ये हो एक इंट्रो इस तरह डाल सकते हो आप। ये गाना मेरे बूंदी शहर के लिए। So let's start. यहाँ पे हुक लाइन आते हैं, हुक लाइन बज रही है ना, ये लंबी सी एक विसल सी बज रही है जो हुक लाइन में। अब रैप स्टार्ट। अब यहाँ पे हल्का सा बेस आया है, आपने इस बात का ध्यान रखना है कि पूरे गाने के अंदर ना सेम साउंड ना रहे। और एक चीज़ और, गाने के अंदर ये जो मैंने ड्रम्स बना रखे हैं यहाँ से बना रखे हैं, देखिए कैसे किक ली हुई है यहाँ पे, कैसा क्लैप साउंड लिया हुआ है, स्नेयर। इसमें दूर दूर है सारे स्नेयर्स। और सारा जो म्यूज़िक है ना, बोलते हैं कि कंपोजिशन हमारी सेट नहीं होती, लिरिक्स के ऊपर सेट नहीं होता, तो भाइयों थोड़ा ध्यान रखें कि 4-4 बार्स के अंदर ही काम करें, ठीक है। अगर 4 बीट्स में करना है तो 4 बार्स के अंदर भी करना है। वो मैंने पहले भी बहुत बार बताया और इतनी बार बता दिया है कि यार अब बताने की ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी गलती यही करते हैं लोग, क्या करते हैं, पैटर्न्स बनाते हैं। लो जी पैटर्न बना दिया किसी ने, इतना सा पैटर्न बना दिया, यानी इतना सा, अब ये फिट नहीं हो रहा। अब जब यहाँ पे लगाते हैं इसी पैटर्न को तो ये भाई अब फिर बाहर चला गया, फिर यहाँ से फिर करते हैं तो फिर बाहर चल जाता है। इस तरह करते करते सारा पैटर्न गलत होता है। तो सबसे पहले आपका पैटर्न का साइज़ बढ़िया होना चाहिए। देखिए एकदम, या तो यहाँ होना चाहिए या तो इतना होना चाहिए, अगर इतना नहीं है तो इतना होना चाहिए, यानी कैलकुलेट करके आपको चलना है। 1 करो या 2 करो, 3 नहीं करना, 4 करो। अगर 3 करना है तो 6 करो, यानी कि डबल। इस बात को ध्यान रखो, 2 करो तो 4 करो, 4 करो तो 8 करो, 8 करो तो 12। अगर 3 करना है तो 6 करो, 6 करोगे तो 12 पे आ जाओगे वापस। इसी तरह से चलता रहता है, ये मैथ है। और अगर आपका BPM आपको लगता है कि यार मैच नहीं कर रहा है, 115 BPM आ रहा है या मेरा BPM कुछ और होना चाहिए, तो कैलकुलेटर खोल के है ना उस BPM को थोड़ा सा चेंज कर लिया करो, इस BPM का आधा कर दो, अगर आपसे आधे में ही बन जाता है। कई लोगों का दिमाग होता है कि वो लोग क्या करते हैं, जैसे मैंने BPM बताया तो BPM बताने पे क्या होता है, मैंने 115 रखा हुआ है तो लोग सोचते हैं स्लो करना है, तो स्लो के लिए ना वो 1 से शुरू कर देते हैं, 1 2 3। तो यार इतना पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, आप लगभग 80 से शुरू करो अपना ट्रैक। अगर आप 1 2 पे भी शुरू करते हो ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है। देखो वो भी करते हैं, अलग अलग बंदे का एक्सपीरियंस होता है।
करने वाले उस पर भी कर देते हैं यार, जब बंदा करने पे आता है, क्योंकि उसको स्टार्टिंग पता नहीं होती ना किस ढंग से। हम तो स्मार्ट वर्क कर रहे हैं तो बंदा शुरू से करने लग जाता है। तो 115 डिवाइड बाय 2, तो देखो 57.5 आ गया। तो इस BPM के ऊपर भी बंदा ट्रैक बना सकता है इसका आधा करने पे। अगर इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे 4 से तो 230 BPM पे भी बना सकता है वो बंदा। तो इसी तरह से आप अपने BPM को चेंज कर सकते हो और अपने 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 आइडियाज़ को शेयर कर सकते हो। अगर आपसे फिर भी नहीं होता ना तो मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ। पहले आप अपनी बीट को बना लो, ठीक है। बीट बना के ना अपना जो भी आपके पास साउंड है उस साउंड को आप अपने सॉफ्टवेयर के अंदर ले आओ। जैसे मान लीजिए एक ये मेरी साउंड है, ठीक है, मैंने यहाँ पे रख लिया। अब ये एक बीट के अंदर फिट होगी ना, इसके अंदर फिट होगी। अब यहाँ पे स्ट्रेच के ऊपर जाना है और आपने ना इसको अपना स्ट्रेच करना है गा गा के। तो आपने देखना है कि कितने के अंदर मैं ज़्यादा अच्छा स्पीड में गा सकता हूँ। बस जितना स्पीड आपका परफेक्ट हो जाता है ना तो आप बस उतना ही छोड़ दो। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक और डिटेक्ट टेम्पो कर लो, यानी कि जितना भी आपने स्ट्रेच किया ना उसका टेम्पो डिटेक्ट कर लो बस। उसके बाद उसी टेम्पो के ऊपर गाना बना लो, नहीं बनाना तो कोई दिक्कत नहीं है, उसी ट्रैक को आप सेव कर लो, क्योंकि सिर्फ आपने स्ट्रेच ही तो किया है, साउंड वही रहेगी, और स्ट्रेच करके आप अपना गाना रिकॉर्ड कर लो, मिक्स मास्टर कर लो। इस तरह भी आप कर सकते हो। अपने करने करने के ऊपर है। कई बंदों को तरीका मतलब हार्ड पसंद आता है, कईयों को स्मार्ट वर्क पसंद आता है, तो वो आपके ऊपर ही है कि यार आपको कैसा ईजी लगता है, आपका दिमाग कितना आगे तक जा रहा है, कितना पीछे जा रहा है। देखो हम भी गलतियां कर करके ही सीखे हैं, आप भी गलतियां कर करके सीख रहे हो और मैं भी गलती कर रहा हूँ, सीख रहा हूँ, तभी तो आपको बता रहा हूँ। तो मैं अपना जो टाइम बचा रहा हूँ किसी ढंग से या अपना एक्सपीरियंस है वो शेयर करके आपका टाइम बचा रहा हूँ अब। तो इसी तरह से आप भी बना सकते हो अपने ट्रैक्स को। तो ये था एक हिप हॉप ट्रैक 115 BPM के ऊपर, जो कि आप अपने गैंगस्टर ट्रैक में या फास्ट ट्रैक के अंदर स्लो भी यूज़ कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपके गाने के ऊपर है यार कि आप एक ही बीट के ऊपर स्लो या फास्ट कैसे गा सकते हो, आपके राइटिंग के ऊपर स्किल्स मैटर करता है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना और हमेशा मेरे साथ जुड़े रहना। Have a nice day. जय हिंद।